नमस्कार, बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में मैं भाग्यश्री आपका स्वागत करती हूँ। बढ़ते हैं खबरों की ओर। कई सालों से थानों में पड़े लावारिस वाहनों की नीलामी होगी। डीएम और एसपी के आदेश के बाद आरटीओ विभाग ने कार्य शुरू किया है।
जनपद मैनपुरी के थानों में पड़ी लावारिस गाड़ियों की नीलामी कुछ ही दिनों में होने वाली है। मैनपुर के कई थानों में एआरटीओ विभाग के लोगों ने पहुंचकर लावारिस वाहनों की जांच पड़ताल की। जिलाधिकारी मैनपुरी महेंद्र बहादुर सिंह और पुलिस अधीक्षक मैनपुरी अविनाश कुमार पांडे के आदेश के बाद लावारिस पड़े वाहनों की जांच पड़ताल शुरू हो गई है। जिलाधिकारी मैनपुरी महेंद्र बहादुर सिंह ने आईटी विभाग को आदेशित किया कि मैनपुरी के तेरह थानों में पड़े लावारिस वाहनों की काउंटिंग कराने के साथ जांच पड़ताल के बाद उनको नीलाम करने की कार्रवाई की जाए, जिसके बाद यह विभाग सक्रिय हो गया है और सभी थानों में लावारिस पड़े वाहनों की जांच पड़ताल की जा रही है।
जनपद के विभिन्न थानों में जो लावारिस वाहन खड़े हैं, उनमें टू व्हीलर भी हैं और फोर व्हीलर भी हैं। ज़्यादातर जो वाहन हैं उनमें टू व्हीलर हैं, तो काफ़ी समय पहले उनकी उनके बारे में कोई कार्रवाई नहीं हुई है। तो अभी हमारे डीएम साहब हैं और एसपी साहब ने उनके बारे में संज्ञान लिया है, उनको और उन पर लावारिस वाहनों पर तत्काल कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। तो उनके निर्देशानुसार जो उन्होंने सभी थानों से, हमारे तेरह थानों से जो सभी लावारिस वाहनों की जो सूची हमें प्राप्त हुई है, उस सूची के अनुसार जनपद के हम डेली एक थाने में जा कर के सभी थानों में लावारिस वाहनों का निरीक्षण कर उनका मूल्यांकन करके और जो भी मूल्यांकन धनराशि होगी, मूल्यांकन धनराशि हम उसका लगा करके और नीलामी कार्रवाई की जाएगी।
बीसीएन न्यूज के लिए मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट।
कानपुर देहात में हुआ दर्दनाक सड़क हादसा। तेज रफ्तार कंटेनर ने बाइक सवार को पीछे से मारी टक्कर। बाइक सवार दो लोगों की मौके पर हुई मौत।
तेज रफ्तार कंटेनर ने बाइक सवारों को पीछे से टक्कर मारी। बाइक सवार दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई है। कंटेनर दोनों को कुचलकर मौके से फरार हो गया था। सिकंदरा तहसील से जैनपुरी गांव बाइक सवार सिकंदरा तहसील से जैनपुरी गांव अपने घर पर जा रहे थे। सूचना पर पहुंची पुलिस ने दोनों शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। ग्रामीणों ने पिता और पुत्र होने की जानकारी दी। परिजनों में घटना की सूचना पर कोहराम मच गया। यह हादसा सिकंदरा थाना क्षेत्र के कस्बे में हुआ है। बीसीएन न्यूज के लिए कानपुर देहात से संवाददाता की रिपोर्ट।
उत्तराखंड के चमोली में बीते रविवार को हुए ग्लेशियर विस्फोट के बाद मची तबाही के चलते अपनी जान गंवाने वाले मृत आत्माओं की शांति के लिए आदिशक्ति मां विंध्यवासिनी से सटे कनेश्वर महादेव पर हवन पूजन और शांति पाठ किया गया।
उत्तराखंड के चमोली में बीते रविवार को हुए ग्लेशियर विस्फोट के बाद मची तबाही के चलते अपनी जान गंवाने वाले मृत आत्माओं की शांति के लिए आदिशक्ति मां विंध्यवासिनी से सटे कनेश्वर महादेव पर हवन पूजन और शांति पाठ किया गया। बाबा भोले के दरबार में जुटे भक्तों ने मृत परिवार के सदस्यों को हौसला मिले और वह फिर से एक नए उत्साह के साथ अपना जीवन शुरू कर सके, इसलिए शांति पाठ किया गया। आदिशक्ति मां विंध्यवासिनी से सटे संत ईश्वर महादेव मंदिर पर भक्तों ने उत्तराखंड के चमोली में फटने के बाद मची तबाही में जान गंवाने वाले लोगों की आत्मा की शांति के लिए हवन पूजन पाठ कर श्रद्धांजलि दी। शांति पाठ के लिए जुटे शिव भक्तों ने कहा कि इस बड़ी त्रासदी में मरने वाले लोगों की न केवल आत्मा की शांति के लिए पाठ किया गया, बल्कि उनकी मौत से दुखी परिजनों को हौसला अफजाई के लिए भी प्रार्थना की गई।
जी, ये कंतितेश्वर महादेव का स्थान है, भोलेनाथ का शिवाला है। यहाँ पर जो चमोली उत्तराखंड की त्रासदी में जो लोग वो ग्लेशियर जो फटा है उससे जो लोग मृत हो गए हैं उनके आत्मा के शांति के लिए हम लोग यहाँ पाठ किए हैं, पूजन किए हैं, हवन किए हैं और ये भोलेनाथ से प्रार्थना किए हैं कि जो लोग चले गए उनकी आत्मा को आप शांति प्रदान करें और उनके परिवार में हौसला प्रदान करें ताकि वो लोग अपने नए सिरे से फिर से अपने जीवन को शुरू कर सकें। इसीलिए हम लोग यहाँ हवन पूजन और यहाँ अर्चन भोलेनाथ का किए हैं। जय माँ विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।
INBCN NEWS के लिए मिर्जापुर से अजय दुबे की रिपोर्ट।
यूँ तो शादी और विवाह सामाजिक दृष्टि से सजातीय धर्म और रीति रिवाज से संपन्न होते हैं, लेकिन हिंदू समाज के एक युवक ने एक मुस्लिम समुदाय की नाबालिग किशोरी को बहला फुसलाकर पहले तो भगा ले गया। घटना की रिपोर्ट पीड़ित पिता ने दो सगे भाइयों के विरुद्ध पुलिस में दर्ज कराई थी, लेकिन आरोपियों ने नाबालिग किशोरी का बिना परमिशन के धर्म परिवर्तन करते हुए हिंदू रीति रिवाज के अनुसार आर्य मंदिर में उसके साथ शादी रचा ली, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर न्यायालय में पेश किया है।
पूरा मामला जनपद फिरोजाबाद से जुड़ा है। फिरोजाबाद के थाना व ग्राम फरिया निवासी मोहम्मद आबिद की 17 वर्षीय नाबालिग किशोरी को गांव का ही निवासी तरुण कुमार और चारों तंग व परेशान किया करता था। इसके उपरांत दोनों में प्रेम प्रसंग हो गया, जिसकी भनक जब परिजनों को लगी तो उन्होंने इस लड़के को जनपद कोतवाली शहर के मोहल्ला महमूद नगर टॉवर वाली गली अपने निजी आवास पर ले आया। उक्त प्रेमी तरुण कुमार को जब प्रेमिका फरिया गांव में नहीं मिली तो बीते 29 दिसंबर 2020 को तरुण कुमार अपने भाई दिव्यांशु के साथ महमूद नगर पहुंचा और उसे बहला फुसलाकर भगा ले गया। घटना की रिपोर्ट थाना कोतवाली मैनपुरी में तरुण कुमार और दिव्यांगों के खिलाफ पीड़ित पिता ने दर्ज कराई थी। पुलिस दोनों की तलाश में थी, लेकिन बीते 8 फरवरी को पुलिस ने दोनों प्रेमी प्रेमिका को पत्नी के रूप में दबोच लिया।
पुलिस द्वारा पूछे जाने पर दोनों ने बताया कि उन्होंने आर्य समाज मंदिर में शादी रचा ली है और अब एक दूसरे के साथ रहने को तैयार है। पुलिस ने दोनों प्रेमी प्रेमिका को न्यायालय में पेश किया है। मामले की पैरवी कर रहे अधिवक्ता होशियार सिंह ने मीडिया को जानकारी देते हुए कहा कि किशोरी की उम्र महज सत्रह वर्ष है, जिससे वो नाबालिग है। शादी वैध नहीं है। किशोरी मुस्लिम समुदाय से ताल्लुक रखती है, जिसकी शादी आर्य समाज मंदिर में हिंदू रीति रिवाज के अनुसार हुई है, जिसकी परमिशन जिलाधिकारी के अलावा कोई अन्य नहीं दे सकता है। उनसे भी परमिशन दिए बिना शादी की है, जो अवैध रूप से मानी जाएँगी। फ़िलहाल मामला विचाराधीन है। मामला कोर्ट के फैसले पर टिका हुआ है।
लड़की जो है अपने गाँव से प्राइमरी स्कूल में पढ़ी हुई है, वहाँ के हिसाब से नाबालिग है।
जी।
और इन्होंने कोई एक फर्जी मार्कशीट लगाई है हाई स्कूल की, जिसमें बालिग दिखा रहे हैं।
जी।
उस हिसाब से इन्होंने आर्य समाज में मन शादी की है।
जी।
लेकिन शादी के लिए जब अलग अलग धर्म के लोग शादी करते हैं तो उसमें डीएम के यहाँ परमिशन होता है।
जी।
उस डीएम के यहाँ इनका कोई परमिशन नहीं हुआ है। तो उस हिसाब से लड़की जो है नाबालिग है और ज़बरदस्ती उस पर प्रेशर बनाया जा रहा है, पुलिस में राजनीति हो रही है।
जी।
तरुण कुमार उसका नाम है, फरिया का रहने वाला है और हमारे पड़ोस में रहता है क्योंकि लड़की भी फरिया की है, मैं लड़की का भाई हूँ छोटा।
जी। जी।
तो तकरीबन चालीस दिन हो गए, वो लड़की परेशान है बहुत ज़्यादा। आज चालीस दिन इतनी जिद्दोजहद करने के बाद, कोशिश करने के बाद मिली वो। अब मिलने के बाद जो है उसे धमकियाँ दे रहे हैं। वो आना चाह रही थी, थाने में साथ में आ रही थी, उसे आने नहीं दिया।
जी। जी।
छोटी हमारी भतीजी उसके साथ में है, वो कह रही है कि ये मार देंगे तुम्हें भाई, तुम्हारे तुम्हारे भाइयों को भी मार देंगे, तुम्हारे अब्बा को सबको मारना चाह रहे हैं अगर मैं तुम्हारे साथ आ गई।
मिशन न्यूज़ के लिए मैनपुरी से मोहम्मद आसिफ की रिपोर्ट।
बुलंदशहर के खुर्जा क्षेत्र के गाँव फिरोजपुर में किसानों की महापंचायत। महापंचायत में बोले जयंत, जिद पर उतरे हैं पीएम।
बुलंदशहर के फिरोजपुर गाँव में आयोजित किसान महापंचायत में रालोद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष जयंत चौधरी ने पीएम मोदी की नियत पर सवाल उठाते हुए कहा है कि कृषि बिल कुछ तथाकथित किसानों के लिए बनाया गया है। देश का किसान नहीं चाहता कि कानून लागू हो, लेकिन सरकार कानूनों को किसानों पर थोपना चाहती है। इससे न सिर्फ़ दाल में काला लगता है, बल्कि पूरी दाल ही काली नज़र आती है। उन्होंने कहा कि पीएम आखिर कृषि कानून लागू करने की जिद पर क्यों अड़े हैं? क्या सरकार का कोई स्वार्थ इन कृषि कानूनों में है जो सरकार इन बिलों को लागू करना चाहती है? जयंत चौधरी ने कहा, जब तक किसान सरकार को वोट की चोट नहीं देंगे, तब तक सरकार की लाठी किसान को सहनी पड़ेगी। जयंत चौधरी ने यह भी कहा कि सरकार ने जो फ़ोन नंबर किसानों को दिया है, वह शायद जियो के है। जयंत चौधरी ने कहा कि महापंचायत में जो किसानों की भीड़ आ रही है, वह उससे उत्साहित है और महापंचायत में किसान बिन बुलाए आ रहे हैं। उन्होंने पीएम मोदी के आंदोलन जीवी परजीवी वाले बयान पर भी कहा कि पीएम ने किसानों को आंदोलन जीवी कहा, आंदोलन जीवी परजीवी कहना किसानों का अपमान है।
वहीं महापंचायत में हजारों किसानों की भीड़ देखकर रालोद नेता गदगद दिखे। महापंचायत आठ बीघा मैदान हुई, जो किसानों और ट्रैक्टर से खचाखच भरा हुआ था। बीसीएन न्यूज के लिए बुलंदशहर से जावेद खान की रिपोर्ट।
बीसीएन न्यूज की प्रदेश की खबरों में फिलहाल इतना ही। अन्य खबरों से हम आपको यूं ही रूबरू करवाते रहेंगे। देखते रहिए बीसीएन न्यूज। नमस्कार।